नमस्कार दोस्तों, astro amit चैनल में आपका स्वागत है। आम को फलों का राजा कहा जाता है। यह गर्मी के दिनों में इसे सामान्यतः रसीले और स्वादिष्ट आमों को अच्छे से खाया जाता है। आम को खाने के बाद आप उसकी गुठली को फेंक देते हैं, परंतु आज मैं आपको आम की गुठली के स्वास्थ्य के अत्यंत लाभदायक उसके गुणों के बारे में बताता हूँ। आम की गुठली भी स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभदायक होती है। तो आइए मैं आम के गुठली के औषधीय उपायों के बारे में बताता हूँ, जिनका उपयोग करके आप कई बड़ी बीमारियों से बच सकते हैं। यह पीरियड संबंधी तकलीफ़ों में बहुत बड़ी औषधि का काम करता है। महिलाओं को पीरियड के समय अगर ज़्यादा ब्लीडिंग हो तो आम की गुठली का इस्तेमाल किया जाता है। आम की गुठली का पाउडर बनाकर उसे ठंडी दही में मिलाकर अगर उसका सेवन रोज़ दिन में दो बार किया जाए और सामान्यतः पीरियड के समय किया जाए तो पीरियड के समय की ब्लीडिंग को यह कम कर देता है। अत्यधिक अगर ब्लीडिंग की समस्या है तो उसी समय इसका सेवन करें, यह ब्लीडिंग की मात्रा को कम कर देता है। यह दस्त को ठीक करने के लिए बहुत बड़ी औषधि है। आम की गुठली के साथ आप मिश्री को बारीक पीस लें और दिन में तीन बार इसका सेवन करें तो यह दस्त को ठीक करने की एक बहुत अच्छी औषधि है। यह cholesterol की मात्रा को घटाता है, हृदय को स्वस्थ रखने के लिए काम आता है। रोज़ाना सुबह खाली पेट एक गिलास में पानी के साथ एक चम्मच पीसी हुई आम की गुठली को अगर आप मिला के सेवन करें तो आप देखेंगे कि एक हफ्ते के अंदर ही आपको cholesterol की समस्या से निजात मिल जाएगा। यह cholesterol को शरीर से दूर करने का एक बहुत बड़ा एक उपाय है। हाई BLOOD PRESSURE की समस्या में भी यह राहत देता है। आम की गुठली का पाउडर आप हाई BLOOD PRESSURE से होने वाले और हृदय संबंधी सारी समस्याओं से बचाता है। आप इसकी गुठली का पाउडर पानी के साथ रोज़ सेवन करें, आपको हाई BLOOD PRESSURE की समस्या से निजात दिलाएगा। तो आप आम की गुठली के इन औषधि गुणों का उपयोग करिए और स्वस्थ और सुखी रहिए। धन्यवाद।